नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। एक बार आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने YouTube channel dear Guruji पर। और डियर गुरुजी चैनल की तरफ से आप सभी को बहत्तरवें रिपब्लिक डे, बहत्तरवें संविधान दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप सभी को पता है कि आज ही के दिन जो है देश का संविधान जो है लागू हुआ था और आज ही के दिन से जो हमारा भारत देश है गणतंत्र राष्ट्र जो है बना था। दोस्तों आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आज का जो ये पूरा वीडियो है छब्बीस जनवरी यानी कि रिपब्लिक डे को समर्पित है, तो स्टार्ट करते हैं। और सभी लोग को टाइमिंग पता ही है कि मेरे यहाँ पर जो है किस टाइम पे जो है क्लास चलती है। तो चलिए यहाँ पर पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसके अलावा आप सभी को पता है टाइमिंग सभी लोग याद रखिएगा, एक बजे डेली यहाँ पर जो है आपकी क्लास चलने वाली है, ठीक है। इसके अलावा Telegram से जुड़ जाइए, Instagram से जुड़ जाइए और सभी लोग बताते हुए चलेंगे आवाज़ जो है आप सभी को आ रही कि नहीं आ रही है। आप सभी को आवाज़ आ रही है? जी हाँ, बिल्कुल सही, आप सभी को आवाज़ आ ही रही होगी, बिल्कुल क्लियर बात है। इसके अलावा दोस्तों अनअकैडमी में मेरी क्लासें चलती हैं। आज जो है छुट्टी कर रखी है यहाँ पर, लेकिन यूट्यूब पे सारी क्लासें मिलेगी। अनअकैडमी मैंने छुट्टी कर रखी है, रात को शायद मैं क्लास चलाऊँ यहाँ पर, ठीक है। इसके अलावा आप सभी को पता है कि डेली क्लासेस तो मिलती रहती हैं। तो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से, बहुत आसान क्वेश्चन। और आज का टॉपिक के मैंने आपको बताया था ना, आपको टाइटल थंबनेल पर देखने को मिल गया हो कि 2020 में जो पेपर हुआ था स्मृति पर आधारित जो भी आपके क्वेश्चन हैं वो सारे के सारे आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। तो यहाँ पर बताया निम्नलिखित में से अलग कौन है, पनीर, दूध, मक्खन और दही। ये सारे क्वेश्चन स्मृति पे आधारित है। लास्ट ईयर 2020 में आपके यूपी बोर्ड पेपर में आ चुके हैं। तो यहाँ पर देखिए अलग कौन सा है, डिफरेंट कौन सा है, सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। देखिए पनीर हो गया, दूध हो गया, मक्खन हो गया, दही हो गया, इनमें दूध आपका अलग हो जाएगा। क्यों भाई? क्योंकि दूध से ये सारी चीज़ें बनाई जाती हैं। पनीर हो गया, मक्खन हो गया, दही हो गया, ये सारी चीज़ जो है दूध से बनाई जाती है। इसी वजह से ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो आपका यहाँ पर डिफरेंट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या बोला गया है कि जिस प्रकार उड़ना तोते से संबंधित है उसी प्रकार बताइए सर रेंगना किससे संबंधित है। आज के सारे क्वेश्चंस को देख करके आपको एक आइडिया लग जाएगा कि किस तरह के एक पेपर में आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। जवाब देते हुए चलेंगे तो भाई याद रखिएगा मगरमच्छ यहाँ पर जो है करेक्ट हो जाएगा। रेंगने की अगर हम बात करते हैं तो रेंग कर कौन चलता है भाई? वैसे बहुत सारे और जीव चलते हैं बट यहाँ पर ऑप्शन में दिया गया है मगरमच्छ, तो मगरमच्छ जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या बोला गया है कि भैया जी निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करिए। सही विकल्प का जो है आप सभी को यहाँ पर चयन करते हुए चलना है और जितने लोग यहाँ पर जुड़े हुए हैं सभी लोग जवाब जो है देते हुए चलेंगे। बहुत ही अच्छा प्रश्न है और जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो भाई पाखंड का संबंध जिस प्रकार से आपका ईमानदारी से है, भाई पाखंड जिस प्रकार पाखंड का जो विलोम है आपका क्या है, ईमानदारी दिया गया है, वैसे आपको यहाँ पर और जो है विलोम शब्द ढूंढना है। तो यहाँ पर देखा जाए तो आ, कभी कभी का विलोम जो है आपका प्राया होता है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर बी के बारे में तो कभी कभी का विलोम आपका प्राया होता है, तो ऑप्शन नंबर जो इसका बी है यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या बोला गया है, हिटलर का संबंध जिस प्रकार जर्मनी से है उसी प्रकार और जो यहाँ पर बताइए कौन सा करेक्ट हो जाएगा। चार नंबर क्वेश्चन है, सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे। तो भाई यहाँ पर जिस प्रकार हिटलर जो है जर्मनी का तानाशाह था, हिटलर जो है कहाँ का तानाशाह था? जर्मनी का। क्या शेक्सपियर इंग्लैंड का तानाशाह? नहीं भाई, शेक्सपियर तो एक कवि था या आप लेखक मान सकते हो। मुसोलिनी की बात करते हैं, देखिए मुसोलिनी की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर बी के बारे में, तो बिल्कुल सही बात है, ये इटली का तानाशाह था। जिस प्रकार जर्मनी का तानाशाह हिटलर था, उसी प्रकार इटली का तानाशाह जो है मुसोलिनी थे। इसी अलावा यहाँ पर भारत तुलसीदास, सभी को पता है तुलसीदास कोई तानाशाह नहीं थे। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन सबको विजिबल है ना? क्वेश्चन अगर आपको विजिबल नहीं है तो एक बार वीडियो की क्वालिटी को थोड़ा सा बढ़ा लीजिएगा, विजिबल हो जाएगा। यदि रेल को बस कहा जाता है, बस को ट्रैक्टर और ट्रैक्टर को कार कहा जाता है, कार को स्कूटर कहा जाता है, स्कूटर को साइकिल कहा जाता है और साइकिल को जीप कहा जाता है, तो खेत जोतने के लिए किसकी आवश्यकता पड़ेगी? आप सभी को पता है भाई, खेत जोतने के लिए ट्रैक्टर की आवश्यकता पड़ती है। और ट्रैक्टर को यहाँ पर ध्यान से देखेंगे, ट्रैक्टर को क्या कहा जाता है भाई आपका? कार कहा जाता है। क्या कहा जा रहा है भाई आपका? कार कहा जा रहा है, यानी कि यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर जो इसका सी है कार, यहाँ पर ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो आपसे यहाँ पर देखिए पूछा गया है कि सोहन उत्तर दिशा में 10 किलोमीटर चलने के बाद वहाँ से वापस मुड़कर दक्षिण की ओर 6 किलोमीटर चला, फिर वह पूर्व की ओर 3 किलोमीटर चला। बताइए कि वह प्रारंभिक बिंदु से कुल कितनी दूरी पर है। देखिए कितना आसान क्वेश्चन, समझिएगा। सोहन उत्तर, उत्तर यानी कि होता है भाई ऊपर साइड में, ऊपर साइड में कितना चला भाई आपका? 10 किलोमीटर चला, ठीक है। उसके बाद वहाँ से वापस मुड़ करके दक्षिण की ओर, यानी कि पीछे की ओर फिर से आया, कितना है? 6 आया, यानी कि पीछे यहीं कहीं पर आया होगा, 6 किलोमीटर ये वापस आ गया। अब यहाँ से ये पूर्व की ओर जाता है, समझिएगा, यहाँ से ये पूर्व की ओर चलता है, ये पूर्व दिशा ये है, इधर गया कितना? 3 गया। अच्छा ये आपका 6 चला था तो ये बचा कितना आपका? 4 बचा हुआ है। तो पूछा गया ये प्रारंभिक जो बिंदु है ये इससे कितनी दूरी पर है, ठीक है। प्रारंभिक बिंदु से बताना है सर जी आपका ये कितनी दूरी पर है, थोड़ा सा इसको बड़ा कर दो जिससे आपका सही से मिलान हो सके, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर आपको बताना है ये दूरी कितनी है। अगर ये 3 है ये 4 है तो आपसे को होता है पाइथागोरस थ्योरम से कितना आता है? 5 आता है। जिसको नहीं पता पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है, ये लंब है ये आधार है, ये आपका क्या हो जाएगा? कर्ण, यानी कि 4 का वर्ग प्लस 3 का वर्ग बराबर आपका कर्ण का वर्ग होता है। इसको सॉल्व करेंगे तो के का मान कितना आएगा दोस्तों आपका? 5 आ जाएगा। तो ये चीज़ जो है दिमाग में रखिएगा आप, ठीक है। चलिए बहुत ही अच्छी बात है, क्लियर हो गया सभी को? नहीं, क्वेश्चन जो है क्लियर रहना चाहिए आप सभी को बस। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिए। नीचे दिए गए शब्दों को एक अर्थपूर्ण क्रम में रखना है और फिर विकल्पों का सही क्रम चुनना है। तो देखिए भाई यहाँ पर जिला, गांव, राज्य, तहसील और राष्ट्र, इन चारों को भाई हम लोग अगर अर्थपूर्ण क्रम में रखें तो पहले आपका क्या आता है, सबसे छोटा की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर जिला, गांव, राज्य, तहसील और राष्ट्र में अगर देखा जाए तो ऑप्शन नंबर जैसे ए दिया गया, दो दिया गया गांव, तो सबसे छोटा आपका क्या होता है? गांव होता है, ठीक है, ऑब्वियस ही बात है। गांव से क्या बनता है भाई, गांव के बाद आपका नंबर 2 पे आता है, गांव में तहसील होते हैं, गांव तहसील, तहसील के बाद आपका जिला आता है, और जिला से बड़ा क्या होता है भाई, जिला से बड़ा आपका ऑब्वियस सी बात है भाई यहाँ पर राज्य हो जाएगा, और राज्य से बड़ा आपका अपना राष्ट्र हो जाएगा। तो 2 4 1 3 5 किसी ऑप्शन में दिख रहा है? जी हाँ बिल्कुल सही बात है, ऑप्शन नंबर ए में देखिए यहाँ पर दिख रहा है। तो जितने लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या बोला गया है कि भाई भार का तथा किलोग्राम, बताइए निम्नलिखित में सही विकल्प का चयन करना है, भार और किलोग्राम का मात्रक बताना है। भार का मात्रक क्या होता है भाई? भार को नापने के लिए आप लोग दूरी का प्रयोग या मील या पाउंड या आयतन, तो आपसे क्या होता है पाउंड जो है भार में नापा जा सकता है, तो पाउंड हो गया, और किलोग्राम आपकी एक माप है, ठीक है। यहाँ पर देखा है तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी है करेक्ट हो सकता है। भार तथा किलोग्राम ही तो दिया गया ना, तो यहाँ पर मात्रक, चलिए ठीक है भाई मान सकते हैं दूरी का मात्रक किलोग्राम आ, किलोमीटर। चलो यहाँ पर मेरे हिसाब से क्वेश्चन देखिए कुछ इस तरीके से होना चाहिए। देखिए तो थोड़ा सा क्वेश्चन मेरे को ये थोड़ा गलत लग रहा है। यहाँ पर क्वेश्चन भार तथा किलोग्राम ना होकर के यहाँ पर होना चाहिए था भार का संबंध। देखिए यहाँ पर होना चाहिए था भाई भार का संबंध जिस प्रकार किलोग्राम से है उसी प्रकार और किसका संबंध किससे हो सकता है, क्वेश्चन आपका ये पूछा जाना चाहिए था, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा मुझे क्वेश्चन डाउट लग रहा है बट कोई बात नहीं। तो भाई भार का संबंध जिस प्रकार किलोग्राम से, यानी कि जिस प्रकार भार का मात्रक क्या है किलोग्राम है, उसी प्रकार क्या मील लंबाई का मात्रक है? नहीं भाई, मील लंबाई का मात्रक नहीं होता, दूरी का मात्रक कह सकते हो आप लोग एक हिसाब से। तो यहाँ पर देखिए जैसे दिया गया दूरी का मात्रक किलोमीटर, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होना चाहिए, आप लोग भी चेकआउट कर लीजिए। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या बोला गया, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन आपसे पूछा गया है, यदि आज बुधवार है तो आगामी रविवार के 25 दिन बाद कौन सा दिन होगा? फटाफट यहाँ पर जवाब जो है देते हुए चलेंगे। आवाज़ सबको क्लियर आ रही है ना? वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करते हुए चलिएगा। तो क्वेश्चन नंबर नाइन की अगर हम बात करते हैं तो भाई यदि आज बुधवार है तो आगामी रविवार के 25 दिन बाद कौन सा दिन होगा? तो भाई आगामी रविवार भी आज अगर आपका बुधवार है, मान लेते हैं टुडे है, आज क्या आपका वेडनेसडे है, तो आगामी रविवार कब पड़ेगा समझो ध्यान से। आज वेडनेसडे है तो कल आपका क्या हो जाएगा बृहस्पतिवार, परसों आपका क्या हो जाएगा शुक्रवार हो जाएगा, ठीक है। एक छोड़ो इसको, इसको भी छोड़ते हैं। 25 दिन बाद पहले देखो क्या हो जाएगा, 25 दिन बाद पहले देखो तो 25 दिन बाद की अगर हम बात करते हैं और यहाँ पर ट्यूसडे के कितने दिन बाद आपका रविवार आएगा पहले ये देख लो, यानी कि 25 दिन यहाँ पर हो गया और ट्यूसडे के आपको पता है कि एक दिन, दो दिन, तीन दिन और चार दिन, चार दिन बाद आया, यानी कि टोटल आपके चार उनतीस, यानी कि आपको सिंपल सा पूछा गया है कि अगर आज बुधवार है तो आज के 29 दिन बाद जो है आपका क्या हो जाएगा। और आप सभी को पता है कि 29 दिन मतलब क्या होता है भाई, आपका एक्स्ट्रा डेज कितना आ जाएगा, आपका दो आ, एक आ जाएगा। अब आपको कि एक कैसे है एक्स्ट्रा डे, तो 29 दिनों को आप लोग सिंपली आपको क्या करना है, अट्ठाईस सात से भाग देना है। सात से भाग देंगे तो सात चौका अट्ठाईस, चार बार गया, यानी कि आपका जो शेषफल आया एक, यही एक्स्ट्रा डे हो गया। तो अगर आज बुधवार है तो आज के 29 दिन बाद जो है एक दिन आगे चले जाओ, बृहस्पतिवार जो है आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पर करना है। बृहस्पतिवार जितने लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर ए सी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है कि भाई आ, फल, सब्जी और सेब का सही आरेख चुनना है। फल का, सब्जी का और सेब का। फटाफट यहाँ पर जवाब देते हुए चलेंगे भाई। क्वेश्चन नंबर दस का जो करेक्ट आंसर आपका क्या हो सकता है, तो आप सभी को पता है कि फल आपका मान लेते हैं ये आपका फल है, ये आपका क्या है, फल है, और फल के अंतर्गत क्या आ जाएगा, सेब, यानी कि सारे के सारे सेब आपके फल है और सब्जी यहाँ पर जो है आपका डिफरेंट हो जाएगा। तो यहाँ पर देखा जाए तो ऑप्शन नंबर जो इसका डी दिया गया है, डी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? तो जितने लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपके यहाँ पर क्या पूछा गया है, का ने खा को एक साइकिल बीस परसेंट, देखो का है, इस क्वेश्चन को लगाना कैसे समझिएगा, का है, खा है और कौन है भाई, गा है, ठीक है, तीन ही लोग तो है ना, का खा गा, ए बी सी कुछ भी मान सकते हो आप लोग। का ने खा को साइकिल बीस परसेंट मुनाफे भेजी, यानी कि का के पास मान लीजिए कोई साइकिल थी सौ रुपये की, तो ये बीस परसेंट फ़ायदा रहेगा तो खा को एक सौ बीस रुपये में बेचेगा, ये तो हो गया ना। अब खा ने गा को पच्चीस परसेंट मुनाफे बेचा, यानी कि एक सौ बीस का पच्चीस परसेंट बताइए कितना हो जाएगा, पच्चीस परसेंट निकालेंगे तो पच्चीस चौका सौ, चार तीन बारह, यानी कि तीस आ गया, तीस रुपये ज़्यादा में बेचा, यानी कि एक सौ पचास रुपये में बेचा, यही तो हो गया ना। तो कह रहा है कि यदि गा ने पंद्रह सौ रुपये का भुगतान किया, अब ये जो गा है जो एक सौ पचास रुपये में बेचा गया, जो माना था, ये एक सौ पचास किसके बराबर है एक्चुअल में, पंद्रह सौ रुपये के बराबर है। तो पूछा गया है तो का ने कुल कितना भुगतान किया, तो बताओ सर जी एक किसके बराबर आ जाएगा, एक की अगर हम बात करते हैं तो पंद्रह सौ बटे कितना हो जाएगा, एक सौ पचास हो जाएगा, इसी के बराबर भाई पंद्रह सौ था बटे एक सौ पचास हो गया। तो यहाँ पर का के बारे में पूछा गया ना, का का मान कितना आपका सौ है, तो इसमें सौ से गुणा कर दो तो का का मान आ जाएगा। खा पूछा गया होता है तो एक सौ बीस से गुणा कर देते, तो यहाँ पर देखिए एक जीरो दो जीरो एक जीरो एक, सॉरी एक ही जीरो कटेगा, यहाँ पर एक जीरो जीरो कट गया, पंद्रह धाम में कितना हो गया सर आपका एक सौ पचास, फिर यहाँ पर जीरो, यानी कि आपका एक हज़ार रुपये आ गया। तो जितने लोग यहाँ पर इसको गुणा करके बता रहे भाई एक हज़ार, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, एक हज़ार जो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है सभी का, यस और नो? सभी लोग यहाँ पर बताते हुए चलेंगे। क्वेश्चन जो है सभी का क्लियर हो गया कि नहीं, क्लियर रहना चाहिए बस, ठीक है। एक मिनट रुक जाइए, क्या खुल के आ गया भाई। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ा जाए। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या बोला गया है, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन अब अगर हम बात करते हैं बारह नंबर कह रहा है यदि आप किसी कतार में दोनों सिरे से, ध्यान देखिए, यदि आप किसी कतार में दोनों सिरे से जो हैं बारहवें व्यक्ति हैं, तो आपको बताना है कि तो कतार में कुल कितने व्यक्तियों की संख्या है। फटाफट बताते हुए चलेंगे, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, सभी लोग यहाँ पर जवाब जो है आसानी से दे सकते हैं। आसान क्वेश्चन है और सभी लोग का जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू भी हो गया है, क्योंकि बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। तो देखिए भाई, यदि आप किसी कतार में दोनों सिरे से कौन से स्थान पर भाई बारहवें सिरे पर हैं, अगर आप किसी भी प्लेस में बारहवें सिरे पर हैं तो सिंपल सी बात है, यहाँ पर दोनों सिरे से पहले संख्या जोड़ लो, कितना हो जाएगा बारह प्लस बारह हो जाएगा, और बारह बारह कितना होता है चौबीस, उसमें से एक घटा दो तो आपका जो स्थान है निकल के आ जाएगा, कितना आ जाएगा सर तेईस आ जाएगा। तो यहाँ पर टोटल लोगों की संख्या कितनी हो जाएगी तेईस हो जाएगी। पहले भी हम आपको इस तरह के क्वेश्चन करा चुके हैं, तो I hope इस तरह क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी है यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है, बहुत ही अच्छी बात है। क्लियर अगर हो गया क्वेश्चन तो एक बार फटाफट यार वीडियो को लाइक और शेयर करते हुए चलिएगा, ठीक है भाई, लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे तो बहुत ही मज़ा आने वाला है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या बोला गया है, ध्यान से देखिएगा।
चलिए एक मिनट, ये कैसे हो गया, चलिए भाई साहब अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या बोला गया है, यदि P का मतलब जो है प्लस, Q का मतलब माइनस, R का मतलब भाग और S का मतलब गुणा हो तो दिए गए समीकरण का मान बताइए। फटाफट यहाँ पर जवाब जो देते हुए चलेंगे। 16 है, अब S का मतलब क्या भाई, S का मतलब गुणे है तो गुणे क्या हो जाएगा, 60 हो जाएगा। R का मतलब बताइए क्या है भाई, भाग है तो भाग ही कितना हो जाएगा सर आपका, 10 हो जाएगा। Q का मतलब क्या है, माइनस है तो माइनस छः हो जाएगा। और P का मतलब क्या है भाई, प्लस है तो प्लस सात हो जाएगा। इसी को तो सॉल्व करते हुए चलना है। तो 16, अब 60 भागे 10 करोगे 6 आ जाएगा, तो 16 गुणे छः कितना हो गया, छियानवे हो गया। माइनस छः प्लस सात यानी कि प्लस एक हो जाएगा, और छियानवे एक कितना आ जाएगा दोस्तों आपका, सत्तानवे आ जाएगा। ठीक है, तो जितने लोग यहाँ पर सत्तानवे यानी कि ऑप्शन नंबर बी जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। क्लियर है सभी लोग, यस और नो? सभी लोग यहाँ पर बताते हुए चलेंगे। सभी लोगों का ये क्वेश्चन है आपका क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? चलिए बहुत ही अच्छी बात है, क्लियर रहना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है कि यदि किसी सांकेतिक भाषा में मास्टर को N C V X J X से लिखा जाता है तो उसी कूट भाषा में डॉक्टर को कैसे लिखा जाएगा। फटाफट बताते हुए चलेंगे सर। यहाँ पर जो करेक्ट आंसर आपका क्या हो सकता है, मास्टर है, एम को एन लिखा गया है, देखो एम था, एम से क्या हो गया भाई आपका एन हो गया। चलो ए था, ए से ए बी सी हो गया, एस था, एस से एस टी यू भी हो जाएगा। यानी कि पहले देखो आपका एम से एन यानी कि प्लस एक हुआ, ए से सी हुआ तो प्लस दो किया गया, एस से वी हुआ तो एस टी यू भी प्लस तीन किया गया है, और टी से एक्स की बात करते हैं तो प्लस चार किया गया है। तो यही सीरीज आपकी प्लस एक, प्लस दो, प्लस तीन, प्लस चार बढ़ती जा रही है ना। तो डॉक्टर में भी यही सेम चीज़ करेंगे, D O C T O R, यही तो है ना। तो डी में पहले प्लस एक करो तो डी ई हो जाएगा, ओ मतलब पंद्रह दो सत्रह यानी कि क्यू हो जाएगा। ई क्यू किस में आ रहा है, देखो आगे हल करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ना तो ई क्यू इसमें, ना तो इसमें, ना तो इसमें है, सिर्फ ऑप्शन नंबर ए में दिया गया ई क्यू, तो ऑप्शन नंबर जो इसका ए है यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है कि नहीं क्लियर है आप सभी को क्वेश्चन क्लियर है कि नहीं? पीडीएफ जो आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं हमारे ऐप के थ्रू, आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं हमारे Telegram के थ्रू। ऐप में क्या होगा, आपको जितने पुराने पीडीएफ है वो सारे के सारे मिल जाएंगे। तो ऐप सिंपली आप लोग चैनल पर सर्च, प्ले स्टोर पर सर्च कर लीजिएगा DEARGURUJI। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या पूछा गया है कि निम्नलिखित श्रेणी को पूर्ण करने हेतु दिए गए विकल्पों में से अनुपस्थित शब्द का चयन करना है। यानी कि आपका यहाँ पर जो क्वेश्चन मार्क लगा है इसके स्थान बताइए क्या आ जाएगा। देखिए F G H I J K L M N O P Q, और यही सेम क्वेश्चन 2020 में आया हुआ था। देख सकते हैं कितना आसान क्वेश्चन, लोग कहते हैं ना बहुत टफ आता है। क्यू के बाद क्या आता है, आर एस टी, तो यानी कि ऑप्शन नंबर जो इसका सी दिया गया आर एस टी, वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या बोला गया है राम ने एक बिंदु x से सीधे बिंदु y तक पूर्व दिशा में 50 मीटर की दूरी तय की, वह पुनः दाईं ओर मुड़ा। अब देखो यहाँ पर जिसको दिशा का ज्ञान नहीं, फिर से देख लो भाई, ये आपका होता है दिशा, ये आपका पूरब होता है, ये आपका क्या होता है दोस्तों, पश्चिम होता है, सॉरी ये पश्चिम होता है। और अगर हम बात करते हैं इसके बारे में तो ऊपर वाला जो आपका क्या होता है, उत्तर होता है, ये आपका क्या होता है, उत्तर होता है। और ये आपका क्या होता है दोस्तों, आपका दक्षिण होता है, यही तो है ना। तो यहाँ पर क्या कह रहा है कि राम ने एक बिंदु x से सीधे बिंदु y तक, यानी कि पूर्व दिशा में, यानी कि एक बिंदु मान लेते हैं x है, एक बिंदु आपका y है, तो x से y पूर्व दिशा की ओर चला, ये कितनी दूरी तय की, 50 मीटर दूरी तय की। अब यहाँ से वो जो है दाहिनी ओर मुड़ जाता है। दाहिनी मतलब क्या है, अब कोई व्यक्ति इस साइड खड़ा है तो दाहिना उसका नीचे ही तो होगा, तो नीचे की ओर मुड़ गया और कितना चलता है भाई, फिर से 50 मीटर चल गया। अब यहाँ से दाईं ओर मुड़ा, यानी कि दाईं ओर फिर से मुड़ा और 60 मीटर चला। देखो यहाँ से कितना चला, 60 मीटर चला, उल्टा की साइड 60 चला। चलो भाई बहुत अच्छी बात है। फिर यहाँ से वो कितना चला, फिर से कह रहा है यहाँ से दाहिनी ओर मुड़ा 50 चलता है, तो यहाँ से दाईं ओर मुड़ा कितना चल गया, 50 चल गया। तो ये आखिरी बिंदु है और ये स्टार्टिंग का बिंदु है, इनके बीच की दूरी बताइए कितनी हो जाएगी। अब बताओ ये 60 है, ये 50, 60 में से 50 घटाओ कितना आ जाएगा, 10 ही तो आएगा। तो ये बीच की दूरी कितनी आ जाएगी दोस्तों आपकी, 10 मीटर आ जाएगी। आसान है कि नहीं बताइए सची, क्या इस क्वेश्चन में कुछ भी टफ था? तो जितने लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जवाब दे रहे हैं 10 मीटर, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या बोला गया है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। लखनऊ से दिल्ली के लिए हर पाँच घंटे पर बस छूटती है। अब देखो हर पाँच घंटे पर बस छूटता है, यानी कि अगर कोई बस दस बजे जाएगी तो अगली बस कितनी बजे जाएगी, दस पच पंद्रह, यानी कि तीन बजे जाएगी। अगली बस कितने जाएगी, आठ बजे जाएगी। तो ये चीज़ ऑब्वियस सा, मतलब कॉमन से एक अपने दिमाग में सोच सकते सकते, सकते हैं कि कौन सी बस जो है कितने बजे जाएगी। अब यहाँ पर क्या कह रहा है कि आ, सूचना केंद्र से मुझे 10:45 पर कितने बजे ज्ञात हुआ, ध्यान देखिएगा 10:45 पर ज्ञात हुआ कि बस 25 मिनट पहले छूट चुकी है, यानी कि 10:45 पर पता चला कि 25 मिनट पहले बस छूट चुकी है, यानी कि इसके पहले जो बस गई है इसके जस्ट 25 मिनट पहले, यानी कि 25 मिनट घटा दो भाई, 20 5 मिनट घटाएं 40 में से 20 घटा दो, यानी कि 30 आ जाए, तीस नहीं सर आपका 20 आ जाएगा, ठीक है। दस बजकर बीस मिनट पर जो इसके पहले वाली बस जो है आपकी जा चुकी है। समझ में आ गया ना, कितने मिनट पर, दस बजकर बीस मिनट पर इसके पहले वाली जो बस है आपकी जा चुकी है। तो अगली बस जस्ट पाँच घंटे बाद आएगी, तो दस पाँच पंद्रह, पंद्रह मतलब क्या होता है तीन बज गया, तो तीन बजकर बीस मिनट पर अगली बस आपकी जो है जाएगी। आसान था कि नहीं बताइए सर जी, किस क्वेश्चन में क्या आप सभी को कोई डाउट है, कोई दिक्कत है? इतने आसान तरीके से बताया मैंने इस क्वेश्चन को, आई होप समझ में आ ही गया होगा। तो ऑप्शन नंबर जो इसका बी दिया गया है तीन बजकर बीस मिनट, ये यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? चलिए बहुत ही अच्छी बात है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर देखिए एक क्वेश्चन है, थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन, मतलब देखने में आपको ब्लर सा लग रहा होगा, तो क्वालिटी थोड़ा सा बढ़ा लीजिए, आपको बिल्कुल क्लियर दिखेगा, ठीक है। और एक ही क्वेश्चन है, एक ही वेन डायग्राम, उससे दो आपको बताना है। तो यहाँ पर देखिए पहले लिख लेते हैं किसको क्या दिखाएगा जिससे आपके लिए आसान हो। तो त्रिभुज है, त्रिभुज जो है गाँव को, त्रिभुज जो है गांव को दिखाता है, गांव के जो युवा हैं, गांव के जो आपके क्या हैं, युवा हैं। उसके बाद वर्ग जो है किसको दिखाता है, शिक्षित को। किसको दिखा रहा है भाई, वर्ग शिक्षित को दिखा रहा है, बहुत ही अच्छी बात है। इसके अलावा वृत्त जो है आपका बेरोजगार युवा को दिखा रहा है। किसको दिखा रहा है भाई, बेरोजगार युवा को दिखा रहा है। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन पूछा गया है, गांव में शिक्षित बेरोजगार युवाओं को कौन दर्शाता है, यानी कि शिक्षित को भी, बेरोजगार को भी और युवाओं को भी, यानी कि शिक्षित भी हो, बेरोजगार भी हो और आपके युवा भी हों। तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर भाई शिक्षित बेरोजगार युवा तो यही हो गया ना। तो गांव के युवा तो कहे नहीं जा रहा है, सॉरी गांव में, यहाँ पर गांव भी कह रहा है, गांव में मतलब गांव शिक्षित बेरोजगार तीनों में कॉमन कौन सा है भाई, देखो यहाँ पर तीनों में कॉमन देखा है तो यहाँ पर ये चार नंबर वाला है। चार नंबर वाले की अगर हम बात करते हैं, देखिए ये आपका इस वर्ग में भी आ रहा है, इस वृत्त में आ रहा है, नहीं त्रिभुज में लेकिन नहीं आ रहा है भाई, चार नहीं होगा, माफ़ कीजिए। अगर हम पाँच की बात करते हैं, देखिए पाँच नंबर की बात करते हैं, चार नंबर को मिटा दो भाई क्योंकि चार नंबर वाला त्रिभुज में नहीं आ रहा था, ठीक है। तो यहाँ पर पाँच नंबर की बात करते हैं, देखिए आपका त्रिभुज में आ रहा है, वर्ग में भी आ रहा है, वृत्त में भी आ रहा है। तो यहाँ पर पाँच नंबर जो है आपका, यानी कि पाँच से, ठीक है, पाँच नंबर जो दर्शाया गया है वो आपका गांव भी है और शिक्षित भी है और बेरोजगार भी है। अगला नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि गांव के बाहर, यानी कि गांव हमको नहीं चाहिए, शिक्षित बेरोजगार युवा को बताना है। तो भाई गांव में मतलब जो भी त्रिभुज में जो भी आ रहे हैं उनको कट दो, छः एक पाँच सात कट गया ना। अब गांव के बाहर हमको क्या चाहिए, जो शिक्षित भी हों बेरोजगार भी हों, यानी इन दोनों में कॉमन क्या है सर, देखिए आपका चार नंबर, चार नंबर देखा जाए तो आपका वृत्त में आ रहा है और चतुर्भुज दोनों में आ रहा है, तो चार से इसको दर्शाएंगे तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी दिया गया है यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को लगाया जाता है। तो जितने लोगों ने option number C, option number A जवाब दिया था वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है कि भाई साहब ये भी आपका जो है कथन और निष्कर्ष का क्वेश्चन है। तीनों कथन के आगे दो निष्कर्ष, निष्कर्ष एक निष्कर्ष दो दिए गए हैं। कथन दिया गया है कि सभी गार्बेज जंक हैं, सभी गार्बेज जो आपके जंक हैं, तो गार्बेज बना लेते हैं, ये आपका क्या हो गया, गार्बेज हो गया, सभी गार्बेज आपके क्या हो गए, जंक हो गए। तो इसको जी बना देते हैं, इसको जे बना देते हैं। और कोई जंक आपका मेल नहीं है, यानी कि इसका जो संबंध है आपका मेल से संबंधित नहीं है, यानी कि भाई बड़ा हो गया जंक, बाप का संबंध बेटे से, पड़ोसी से नहीं है, तो आपका जो अंदर उसका बेटा है उसका भी संबंध पड़ोसी से नहीं होगा। और एक कथन और दिया गया सभी जंक स्पैम है, यानी कि सभी जंक जो आपके क्या हैं, स्पैम है, ये भी याद रखिएगा, सभी जंक आपके क्या हो जाएंगे भाई, आपका स्पैम हो जाएगा। अब यहाँ पर क्या बोला गया है, क्या सभी गार्बेज स्पैम है, तो गार्बेज यहाँ पर अंदर है, अंदर है और बाहर स्पैम है, तो बिल्कुल सही बात है, सभी गार्बेज स्पैम हो जाएंगे।
कुछ स्पैम मेल नहीं है, तो यहाँ पर देखा जाए तो स्पैम और मेल का कोई संबंध नहीं है। तो यहाँ पर देखा जाए तो मेरे हिसाब से भाई कुछ स्पैम मेल नहीं है, तो यहाँ पर निष्कर्ष दो यहाँ पर मेल है कि नहीं उस, उसके बारे में हम लोग करेक्ट रूप से 50% कह सकते हैं, लेकिन 50% कह सकते हैं नहीं भी है। तो 50% चांस वाले को हमेशा गलती करते हैं यहाँ पर, तो आपका निष्कर्ष एक निकलता है लेकिन निष्कर्ष दो यहाँ पर नहीं निकलता है। तो यहाँ पर जितने लोग ऑप्शन नंबर ए जवाब दे रहे हैं, चलिए भाई यहाँ पर जितने लोग केवल निष्कर्ष एक अनुसरण करता है जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। क्लियर है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित श्रेणी को पूरा करने के लिए आपको विकल्पों में से अनुपस्थित शब्द का चयन करना है। D G H K L O question mark T W दिया गया है। तो देखो भाई डी चार आठ चार चार आठ चार बारह एल, तो बारह चार क्या होता है सोलह, सोलह का कोड क्या होता है दोस्तों आपका ओ पी होता है, यानी कि पहला आपका पी हो जाएगा। इसी तरह जी, जी के बाद के आया है, के के बाद ओ आया है, यानी कि जी मतलब क्या होता है भाई आपका सात, सात चार ग्यारह, ग्यारह चार पंद्रह, पंद्रह चार क्या होता है उन्नीस, उन्नीस का कोड क्या होता है भाई आपका एस होता है। कोड याद रखोगे तो क्वेश्चन आपका जल्दी से आसानी से लगेगा। तो जितने लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या बोला गया है, ध्यान से देखिएगा, ध्यान से समझिएगा कि भाई सत्ताईस इक्यासी चौवन इकतीस तिरानवे, तो अगला नंबर जो आपका क्या आ जाएगा। सभी लोग यहाँ पर जवाब देते हुए चलेंगे, इसका जो अगला नंबर है आपका क्या हो सकता है। तो यहाँ पर देखो सत्ताईस और तीन में देखा है तो सत्ताईस तिया इक्यासी और सत्ताईस दूना चौवन, यानी कि सत्ताईस तिया इक्यासी हुआ और सत्ताईस दूना चौवन हो गया। चलो भाई मान लेते हैं। उसी तरह देखो यहाँ पर ये तीन का एक जोड़ा बन गया कि गुणे तीन का गुणे दो का। उसी तरह यहाँ भी जोड़ा बनेगा इक्कीस तिया तिरानवे, तो इक्कीस दूना क्या होता है सर आपका बताइए, इक्कीस इकतीस गुणे दो कितना होता है आपका इक्कीस, इकतीस तिया तिरानवे, इकतीस दूना आपका होता है बासठ। तो जितने लोग यहाँ पर बासठ जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर बी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या पूछा गया है, विद्यार्थियों की एक कक्षा में विनोद बाईं ओर से पांचवें जबकि रीना दाईं ओर से अठारहवें स्थान पर है। यदि वे अपना स्थान परस्पर बदल लेते हैं तो विनोद बाईं ओर से सातवें स्थान पर आ जाता है, तो पंक्ति में कुल कितने विद्यार्थी हैं। तेईस नंबर क्वेश्चन है, सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे। चलिए तो भाई यहाँ पर देखो क्वेश्चन में क्या कहना चाह रहा है, विद्यार्थियों के कक्षा में विनोद जो है बाईं ओर से, देखो बायां ये होता है समझिएगा, ये बायां हाथ होता है, एक मिनट रुक जाइए, चलिए अभी है, ये देखिए समझिएगा, ये आपका बायां हाथ होता है और ये आपका दायां होता है, ठीक है। बायां और दायां में कंफ्यूज मत होइए, नहीं तो गलत करके आ जाओगे। तो विनोद जो है बाईं ओर से जो है पाँचवें स्थान पर, ये पाँचवें स्थान पे विनोद है, और रीना जो है दाईं ओर से कौन से स्थान पे भाई, अठारहवें स्थान पर है, ठीक है। यदि वे अपना स्थान बदल दें यदि अपना स्थान बदल दें तो विनोद बाईं ओर से सातवें स्थान पे, यानी कि अब यहाँ पर रीना आ गई, यहाँ पर कौन आ गया, विनोद आ गया। अब यहाँ पर जो है अपना स्थान बदल दे तो विनोद जो है बाईं ओर से, अब विनोद की बात करते हैं तो ये इधर से कौन से स्थान पे आ गया भाई आपका, सातवें स्थान पे आ गया। यानी कि ये जो प्लेस है, ये जो प्लेस है, इस प्लेस की हमें वैल्यू पता चल गई कि भाई ये प्लेस जो है इस साइड से सातवें स्थान पर है और इस साइड से अट्ठारहवें स्थान पर है। तो अगर हमें किसी एक प्लेस की वैल्यू पता चल जाए कि वो दाएं से और बाएं से कौन कौन से पर हैं, तो हम लोग निकाल सकते हैं कैसे, अट्ठारह यानी कि दाएं से और प्लस सात यानी कि बाएं से, माइनस क्या कर देते हैं, एक कर देते हैं। तो यहाँ पर कुल व्यक्तियों की संख्या, कुल विद्यार्थियों की संख्या आ जाएगी अट्ठारह सात पच्चीस में से एक गया चौबीस हो जाएगा। देखिए कितने आसान तरीके से लग गया, लोग इसको बहुत कठिन समझते हैं, बट देखिए कितने आसानी से यहाँ पर चौबीस नंबर जो आंसर है आपका आ गया। क्लियर है, यस और नो? सब लोग बताते हुए चलेंगे, क्वेश्चन क्लियर हो गया ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कह रहा है, अंग्रेजी वर्णमाला में ग्यारहवें बाईं ओर से ग्यारहवें अक्षर, देखो बायां मतलब यही तो होता है, बाईं ओर से ग्यारहवां अक्षर। अब खुद बताओ सर बाईं ओर से ग्यारहवां अक्षर क्या होगा, ग्यारह नंबर का अक्षर हो गया। उसके बाईं ओर यानी कि जब भी किसी अक्षर के बाईं ओर जाएंगे तो माइनस करेंगे, माइनस हो गया आपका आठ, तो ग्यारह में से आठ कितना होता है सर, तीन हो गया। तो किसी भी अंग्रेजी वर्णमाला में बाईं ओर से ग्यारहवां अक्षर के बाईं ओर आठवां अक्षर यानी कि तीसरा अक्षर जो है क्या होगा, सी होता है। तीसरा अक्षर क्या होता है भाई आपका, सी ही तो होता है। अगर यहाँ पर के दाईं ओर बोलता तो प्लस आठ कर देते, ठीक है। तो यहाँ पर जितने लोगों ने ऑप्शन नंबर सी जवाब दिया है, जी हाँ, यहाँ पर सी और डी बी और ऑप्शन एक जैसे, बट यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित श्रेणी को पूरा करने हेतु दिए गए विकल्पों से अनुपस्थित संख्या का चयन करें। दो है, दस है, पैंतालीस है, दो सौ इकतीस है, तेरह सौ तिरानवे और आपका यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है। तो आपको बता रहे हैं इस क्वेश्चन मार्क के प्लेस पे जो आपका क्या आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर देखिए पच्चीस दिया गया है, सभी लोग यहाँ पर जवाब जो है देते हुए चलेंगे। पच्चीस का जो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, देखिए दो तिहाई छः, भाई पहले क्या किया गया, दो तिहाई छः, छः प्लस चार कितना हो गया आपका, दस हो गया, ये तो हुआ ना। इसी तरह यहाँ पर दस के बाद देखो दस चौका चालीस, चालीस और पाँच कितना हो जाएगा आपका, पैंतालीस हो जाएगा, ठीक है, यानी कि गुणे चार प्लस पाँच। फिर आपका यहाँ पर पैंतालीस गुणे पाँच कितना होता है, पैंतालीस पंचे कितना होता है सर आपका, पचास पच्चीस दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस होता है, दो सौ पच्चीस प्लस छः कितना किया होगा आपका, दो सौ इकतीस हो गया। इसी तरह अगला जो किया गया होगा, ऑब्वियस सी बात है, आप दो सौ इकतीस गुणे छः प्लस सात किया गया होगा, तो आपका तेरह सौ कितना आ गया, तिरानवे आ गया। तो हमें जो यहाँ पर निकालना है वो क्या करना है, तेरह सौ, एक मिनट रुक जाइए, तेरह सौ क्या करना है, तेरह सौ तिरानवे गुणे सात प्लस आठ कर देना है। तो सात तिरिक इक्कीस यानी कि लास्ट में एक और प्लस आठ यानी कि लास्ट में आपका नौ आना चाहिए, नौ आना चाहिए। नौ तो ना तो इसमें आ रहा है ना तो इसमें आ रहा है। अब देखो आ, आ, अगर हम लोग सात एकदम सात कर रहे हैं यानी कि ऑब्वियसली बात है तेरह सत्ते इक्यानवे, लास्ट में देखो तेरह है, लास्ट में सात किया, तेरह से इक्यानवे, जो संख्या आएगी नब्बे यानी कि नौ हज़ार कुछ होगी। तो नौ हज़ार कुछ किस में आ रहा है सर? ऑप्शन नंबर सी में आ रहा है। तो बिना गुणा किए भी हम लोग सी पर जो है टिक कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर पच्चीस नंबर क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्लियर है? तो अभी जो आपको पता है यूपी बीएड का जो एग्जाम होता है उसमें पचास क्वेश्चन आते हैं। तो अभी यहाँ पर मैंने पच्चीस क्वेश्चन करवा दिए हैं और अगले पच्चीस क्वेश्चन जो है आपको कल वाले वीडियो में करवाए जाएंगे, तो कल आपको लोग देखिएगा। और ये मत सोचिए सर यूपी बीएड का प्रीवियस ईयर है तो बिहार के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, झारखंड के लिए, असम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, सबके लिए इंपॉर्टेंट है। सब लोग यहाँ पर जो है इसको देखिएगा और देखते हुए चलेगा, यही सेम लेवल जो है सबका रहता है, ठीक है। तो आज की इस क्लास को यहीं पर ख़त्म करते हैं। आप लोग भी आज रिपब्लिक डे है उसको एंजॉय कीजिए और जितने लोग यहाँ पर जुड़े हुए हैं आप सभी से रिक्वेस्ट है कि ऐप जो है आप लोग जो है डाउनलोड कर लीजिएगा ऐप जा कर के, और ऐप में ही आपको जो है जो इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको देखने को मिलती रहेंगी, ठीक है।
Playing from desktop J03HL1.
तो आज की इस क्लास में सिर्फ इतना ही। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में।